साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, خاص कर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हितमे, देश के हितमे, गाउं गरीब के उज्वल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्पण भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझा नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिशी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें क्रुशी कानूनों के महत्त्र को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशे माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए शिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेत्र को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को धान में रखकर क्रॉप पैटर्न को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को धान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंदर सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे, क्रिशी वैज्यानिक होंगे, क्रिशी अर्थसात्री होंगे साथियों, हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंची की भावना में अपनी बात समात्त करूंगा देही सिवावर मोहे है, सुब कर्मन ते कभूं न टरों हे देवी, मुझे ये वर्द दिजिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे न हटूँ जो किया, किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ, देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने महनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा महनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार